Dear students, आज के मॉड्यूल में हम फाइलम Annelida और इसके रिलेशनशिप को दूसरे एनिमल्स के साथ डिस्कस करेंगे। अब फाइलम एनिलिड्स, एनिलिड्स जो हैं एनिमल सेगमेंटेड हैं, इनकी बॉडी जो है that is narrow with tapering ends. अब एनिलिड्स के बारे में ये मशहूर है कि नवंबर में जब फुल मून हो आइलैंड्स के अंदर, इसमें साउथ पैसिफिक, तो पीपल जो है नॉर्मली इनकी दावतों का सीज़न जो है वो स्टार्ट हो जाएगा और जस्ट वन वीक के अंदर सी जो है that will normally harvest a large yield of annelids और उसको ये बकेट्स में, नेट्स में भर भर कर एक्वेटिक सी से निकालेंगे। अब ये वर्म्स जो हैं नॉर्मली ये ट्रांसफॉर्म the oceans into उसी ओशन पार्ट में जहाँ पे इनकी बहुत ज़्यादा अमाउंट जो है वो मौजूद होगी, जिनको निकाल कर ये पॉपुलेशन जो है खाना शुरू कर देगी, ह्यूमन बींग्स इसको खाना शुरू कर देंगे, तो उस वक्त जो वो हमें सी कम और वर्मिसिली सूप का जो है ज़्यादा तासुर नज़र आता है। अब इसके अंदर वर्म्स जो हैं they are sometimes cooked और wrapped in bread fruit leaves. फिर इसके अंदर सेमोन पैलोलो जो है worms, this normally spends its entire life into the coral burrows at the sea bottom. हर नवंबर में वन वीक जो है worms they will emerge out, they will burrow and they normally इनकी पॉपुलेशन की इंक्रीज़ की रीज़न क्या है कि इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोसेस तेज़ हो जाएगा और इसमें normally once they are produced in a huge mass तो फिर इनमें फ्री फ्लोटिंग सरफेस पे आने का ट्रेंड ज़्यादा हो जाएगा और रेस्ट ऑफ the worms जो हैं they are safe on the ocean floor. फिर सरफेस वाटर जब जहाँ पर इनकी बहुत ज़्यादा तादाद हो जाए वहाँ पर उस वाटर का कलर चेंज हो जाएगा, डिसकलर हो जाएंगे, क्योंकि गोनेड्स जो हैं they release a large amount of countless eggs and sperms और जो native feast is short lived, reproductive sperms जो है नॉर्मल टू डेज़ तक रहेंगे और उसके बाद जो है do not recur for the next year. फिर सेमोइन पेवलो वर्म जो है this is an very important example of phylum Annelida and is used extensively in feeding. अब इसका एनिलिड्स का दूसरे एनिमल्स के साथ क्या रिलेशनशिप है? एनिलिड्स का रिलेशनशिप ज़्यादा है प्रोटोस्टोम्स के साथ। प्रोटोस्टोम्स के साथ इसके बहुत ज़्यादा करेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो सिमिलर हैं और वो करेक्टरिस्टिक कौन-कौन से हैं? Spiral cleavage.
Mouth is derived from embryonic blastopore, schizocoelic coelom formation, और जो लार्वा है दोनों का that is the trochophore larva. This is normally the features that are shared by the members of phylum Annelida as well as by protostomes. अब ये डाइवर्स फाइलम जो है this may be originated in the pre Cambrian times more than 600 million years ago, और अनफॉर्चुनेटली इसके बहुत ही लिटल एविडेंस जो है वो डॉक्यूमेंटेड है कि इसका पाथवे एवोल्यूशन का क्या है and how this shows its relationship to other invertebrate phyla. A number of hypothesis है जो कि इसके रिलेशनशिप को एक्सप्लेन करती हैं। अब इन हाइपोथेसिस में एक तो ये है कि if a schizocoelous origin of coelom is correct then we can say that these annelids might have been originated from flat worms. On the other hand, अगर एंटीरोसिलस सिलोम ओरिजिन को हम करेक्ट समझ लें, फिर क्या होगा कि जो एनिलिड्स हैं they might have been involved from diploblastic animals और ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट बॉडी जो है that can also be said to be as evidenced for the origination of phylum Annelida. फिर इस सबसे रिसेंट डिस्कवरी जो वर्म लोबेटो सेरिब्रम की है, this also shares some of the characteristics between phylum Annelida and flatworms, और इसकी जो है एंटीरोसिलस हाइपोथेसिस ओरिजिन की ज़्यादा इंटरेस्टिंग है as compare to that of the other hypothesis. अब लोबेटो सेरिब्रम जो है this is the annelid classified based upon the presence of certain segmentally arrangement excretory organs. अगर हम ये कह सकें कि इसके अंदर सिलिएटेड एपिडर्म है जो कि मोस्टली फ्लैटवर्म्स में थी, तो तब भी इनका कोई ना कोई रिलेशनशिप हमें नज़र आ जाता है। Some zoologists, they also believe that Lobatocerebrum illustrates how the triploblastic acoelomate design could have been derived from annelid lineage. यहाँ से अगर आप देखें ancestral choanoflagellate stalk, this is the evolutionary relationship of annelids. इनकी ओरिजिनेशन जो है that is 500 to 600 million years ago, और यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के फाइला हैं। These are protostomes, इनका relationship annelids worm like, protostomes भी वर्म लाइक। तो इस Relationship to other animals में lineage में protostomes they can show only relationship with the Annelida. Otherwise rest of the animal phyla they are normally not showing any prominent relationship with the phylum Annelida.